दिल्ली-एनसीआर के लोगों को मदर डेयरी ने फिर से महँगाई का झटका दे दिया। मदर डेयरी ने मंगलवार से दिल्ली-एनसीआर के बाजार में दूध की कीमतों में दो रुपए प्रति लीटर की बढ़ोतरी करने का फैसला किया है और दूध की वृद्धि को लेकर लागत में बढ़ोतरी का हवाला दिया। मदर डेयरी दिल्ली-एनसीआर में प्रतिदिन 30 लाख लीटर से अधिक मात्रा का दूध सप्लाई करती है और इस साल मदर डेयरी द्वारा दूध की कीमतों में ये पांचवीं बार बढ़ोतरी की गई है। मदर डेयरी ने फुल क्रीम दूध की कीमत को दो रुपये बढ़ाकर छियासठ रुपये प्रति लीटर कर दिया है, जबकि टोन दूध की कीमत इक्यावन रुपये प्रति लीटर से बढ़कर अब तिरपन रुपये लीटर हो गई है। वहीं डबल टोन दूध की कीमत पैंतालीस रुपये से सैंतालीस रुपये लीटर कर दी गई है। हालाँकि मदर डेयरी ने गाय के दूध और टोकन दूध की कीमतें नहीं बढ़ाने का फैसला किया है। दूध की कीमतों में हुई बढ़ोतरी से दिल्ली-एनसीआर के लोगों के घरेलू बजट पर काफी प्रभाव होगा। वहीं बढ़ती दूध की कीमतों को लेकर मदर डेयरी ने कहा कि यह डेयरी उद्योग के लिए एक अभूतपूर्व साल है। हम त्योहारों के बाद भी उपभोक्ताओं और संस्थानों दोनों से दूध और दुग्ध उत्पादों की मांग में बढ़ोतरी देख रहे हैं। दूसरी तरफ कच्चे दूध की खरीद में भी वृद्धि नहीं हुई है। कच्चे दूध की खरीद कीमतों में पिछले साल की तुलना में लगभग 24% की वृद्धि हुई है। मदर डेयरी दूध की नई कीमतें दिल्ली-एनसीआर में 27 दिसंबर 2022 से लागू करने जा रही है। कंपनी ने इस साल कई बार बढ़ोतरी की है। पिछली बार बढ़ोतरी 21 नवंबर को हुई थी। इस दौरान दिल्ली-एनसीआर के बाजार में फुल क्रीम दूध की कीमतों में एक रुपये प्रति लीटर और टोकन दूध में दो रुपये प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई थी। इससे पहले मदर डेयरी ने अक्टूबर में दिल्ली-एनसीआर सहित उत्तर भारत के कई बाजारों में फुल क्रीम दूध और गाय की दूध की कीमतों में दो रुपये प्रति लीटर के हिसाब से बढ़ोतरी की थी।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।